गुद मारिंग चिल्डून, वेलकम इन मैक्स क्लास, वेर दूइंग चैप्टर टू एडिशन, तोड़े इस टॉपिक इस एस्टिमेटिंग अपके लिए नया वर्ड है, लेकिन इसका मीनिंग नया नहीं है, देखिए, एस्टिमेटिंग का मीनिंग होता है, राउंडिंग हम राउंडिंग अफ टॉपिक चैप्टर वन में कर चुके हैं, तो जरा टॉपिक को समझते हैं पहले, एस्टिमेटिंग अब एस्टिमेटिंग तो हो गया, राउंडिंग अफ और सम का मतलब होता है, प्लस करना, ठीके, तो आपको कुछ नमबस दिये होंगे, तो उन्हे हम राउंड ओफ करेंगे, और फिर प्लस करेंगे, सिंपल सा मीनिक है इसका, चलिए, वन यू लर्न दिस टॉपिक, यू विल बे अबल तो सॉल्व एक्सराइस 2.5, प्लस करेंगे, तो चलिए, देखते हैं अपना टॉपिक, आज का टॉपिक, एस्टिमेटिंग अस्टिम पहले पढ़ चुके हैं, जब राउंडिंग ओफ के स्टेप हम रिवाइज कर ले, राउंडिंग ओफ नमबस टू नियर एस टैन्स, यह हम पहले सीख चुके है, चलिए, टैन्स को हम कैसे लिखते हैं, वन जीरो टैन, अब हाफ ओफ टैन होता है फाइब, ये बात आपको होनी चाहिए, हाफ of 10 is 5, तो किसी नमबर को आप 2 डिजिट हो, या 3 डिजिट नमबर हो, उसको हम जब राउंडिंग ओफ टो नियर एस टैन्स करते हैं, तो step 1 हमारा क्या है, मार्क दिजिट अन दे टैन्स प्लेस, हम उसे अंडरलाइन कर सकते हैं, एक डॉट लगा सकते है आप वहाँ पी, ठीक है, then step 2, check the value of the digit on the 1's place, 1's place पे जो डिजिट है, उसे चेक करना है, हमने 10's place को मार्क किया, 1's place की डिजिट की value चेक करें, वो value 5 से, अगर less है, तो हम राउंडिंग डाउन करेंगे, 5 या 5 से बढ़ी है, तो राउंडिंग अप करेंगे, यही आपका 3rd step है, if the digit on the 1's place is less than 5, round down, जब हम round down करते हैं, तो हम 10's place की value को same to same copy करते हैं, ठीक है, step 4, if the digit on the 1's place is 5 or more, more than 5, you will round up, जब हम round up करते हैं, तब हम 10's की place पर plus 1 करते हैं, okay, step 5, digits on the right side, you will replace by 0, अब 10's place के right side में 1's place है, तो 1's place की जो भी digit है, उसके बदले में हम 0 लिख देंगे, okay, step 6, digits on the left side will remain the same, अब 10's digit के left side के digit है, तो वो same रहेंगी, ठीक है, एक और बात note करने की है, that when we are rounding the numbers to near as 10, 10 की last digit 0 होती है, तो हमारे rounded off number की भी last digit 0 हो जाएगी, यह आप याद रखेंगे, ठीक है, let us see with an example, estimate the sum to the near as 10, हम जान गए है कि estimating का मतलब rounding off होता है, sum का मतलब होता है plus, because sum is the result of addition, तो जो numbers दिये हैं, इन्हें हम पहले round off कर लेंगे, कहां round off करना है, near as 10's में, okay, हमारे पास है 64 plus 127, तो पहले हम 64 को round off करेंगे, हम इसका rounding off, right hand side, यह सारी steps follow करते हुए करेंगे, let us see the steps, 64, it is a two digit number, now first step is mark the digit on the 10th place, 10th place का digit कौन सा है, 6, यह once place है, यह 10th place है, 6 को मने mark कर लिया, अब right side के digit को check कर उसकी value, once place की digit की value check करें, 4, 4 is less than 5, 4 is less than 5, तो हम round down करेंगे, round down याने 6, यह जो 6 है, वो as it is copy हो जाएगा, 6 will be copied as it is, okay, and 4, इसको replace करेंगे 0 से, तभी तो यह rounded off number बनेगा, 6, 0, तो 64 is rounded to 6, 0, यह इसका estimation हो किया, 64 is rounded to 60, let us see the next number, 167, 127, तो first step is mark the digit on the 10th place, 1s, 10s or 100s, 10th place की digit ही रही, 2, okay, now see the digit on the 1s place, 1s place digit is 7, 7 is more than 5, तो फिर हम क्या करेंगे, round up, round up करना, याने 10s की digit में, प्लस 1 कर देंगे, ठीक है, अब right side की digit 0 हो जाएगी, left side की digit as it is रहेगी, तो हमारा number हो जाएगा, 7 तो round होना है, round होना याने 0 हो जाना है, 7 की value हो जाएगी 0, 1s place पे लिकेंगे हम, 2 में plus 1 हो रहा है, तो यह हो जाएगा 3, and left side digit will remain same, तो this will remain same, अब हमें, हमने estimate तो कर दिया, ठीक है, अब हमें sum find करना है, ठीक है, अब देखिए 64 है, तो 60 के near होगा, या 70 के near होगा, it is near 60, तो यह हमने round off कर लिया है, ऐसे 127, 130 के पास होगा, इसलिए हमने round up किया है, अब हमें करना है, इसका sum, okay, plus करना है, and draw a line, 0 plus 0 is 0, 6 plus 3 is 9, and 1 and no other number, 1 will remain as it is, 190 is the estimated sum, यह जो हमारा question था, 64 plus 127, उसको हमने estimate किया और sum find किया, तो 190 is the estimated sum, this is exercise 2.5, everyone will write the date, in the column 29th May, question number 1, estimate, मतलब round off, the sum to the nearest tens, okay children, estimate करना है, याने round off करना है, sum, sum find करना है, याने हमें, plus करना है, तो हमें एक से जादा नंबर होंगे हमारे पास, to the nearest tens, अब 10 है, तो हमें half of 10 पता होना चाहिए, that is 5, यह सब बच्चे जानते हैं, ठीक है, let us take question number 1, एक पार्ट, 282 plus 54, you will write one digit in one box, leave the appropriate space, like that, and then leave a line, अब पहले 282 को लिख कर, उसको nearest tens में round off करेंगे, ओके, तो steps हमें पता है, once, tens, hundred, हम near as tens में कर रहे हैं, तो tens digit के कौन सी place है, 8, 8 को मैंने mark कर लिया है, ताकि मुझे पता चले, कि 8 को हमें as it is copy करना है, या फिर plus 1 करना है, इसी लिए तो हम उसे mark करते हैं, ठीक है, see the digit on the once place, once place के digit है 2, अब आप पताईए, बिटा, 2 को half of 10 से compare करेंगे, याने 5 से, 2, 5 से, हम जानते हैं, वो छोटा है, जब 2, 5 से छोटा है, तो same 10 में round off होगा, same 10 में round off होगा, तो 8 की value 8 रहेगी, right side का जो 2 है, वो बन जाएगा 0, क्योंकि राउंडिंग numbers है, left side का digit same रहेगा, ठीक है, तो हम start करते हैं इसको last digit से लिखना, last वाली digit क्या हो जाएगी, 0, 8 को हमें same 10 में कर रहे हैं, इसलिए as it is copy करना है, left side वाली digit, 8 के left side वाली digit, same रहेगी 2, तो 282 round off होगा, 280 में, आप खुद सोच के देखें बटा, 282, 280 के पास है या 290 के पास है, वो 280 के पास में है, ओके, यह method हमने देखा था, जब हमने rounding off number सी के थे, number lines पर, 54, round off to nearest tense, ठीक है, चलिए, first step, tense digit को mark कर ले, 5, 5 is on the tense digit, हम क्यों mark करते हैं 5 को, tense digit को, ताकि हमें पता चले कि, जो हमने mark digit की है, वो same copy करनी है, या उसको higher 10, plus 1 करना है, ठीक है, इसलिए उसको mark करना ज़रूरी है, अब right side में है once placed digit, that is 4, 4 को compare करेंगे 5 से, क्योंकि half of 10, 5 है, 4 को 5 से compare किया, तो हमने देखा, वो तो कम है 5 से, तो 5 से कम है, इसलिए जो tense place का digit है, वो as it is रहेगा, ओके, तो this 5 will remain 5, 4 will turn into a 0, तब ही तो वो rounded number होगा, 4 is 0, and 5 remains 5, अब ही estimated numbers हो गए, इनका हमें sum find करना है, मतलब हम plus करेंगे, 0 plus 0 is 0, 8 plus 5 is 13, I will write 3 and carry on 1, and 1 plus 2 is 3, 330 हमारा answer हो गया, तो हम margin में answer लिखेंगे, estimated sum, estimated sum is 330, यही तो हमें find करना था, देखिए, क्या find करना था हमें, estimate the sum, तो हमने estimated sum find कर दिया है, 330, let us see one example, B part, चलिए, 37 round to nearest tense, फटाफट करते हैं इसको, 10th place की digit है 3, right side की digit है 7, 7 5 से बढ़ा है, इसलिए 3 में हम plus 1 करके round up करेंगे, जो mark digit है, 10th place की वो एक number बढ़ जाएगी, तो यह 4 हो जाएगा, और 7 will turn into a 0, तो हमें देखना है, 2 digit number लिखना है, तो हम यहां से start करेंगे, 1st tense, 100 और एक plus के लिए हमने बॉक्स छोड़ा हुआ है, 0 and 3 will turn into a 4, ठीक है, 783, इसकी 10th place की digit है 8, अब चेक करते हैं, 1st place digit 3, 3 compare to 5, it is less, तो 8 will remain as it is, 10th place की digit जो है 8, वो as it is रहेगी, 3 जो है, वो 0 बन जाएगा, left side वाले digit as it is, plus कर देंगे इने, 0 प्लस 0 is 0, 8 प्लस 4 is 12, carry 1, carry number हमेशा हम circle करते हैं, and 7 प्लस 1 is 8, यह sum है, addition का answer को हम sum कहते हैं, और rounded numbers का है, इसलिए estimated sum, so our estimated sum is 820, C part question, 668 प्लस 459, ठीक है, 668 को nearest 10 में round करना है, तो 10th digit को mark करेंगे, कर दिया हमने 6 को, 8, compare it with 5, it is greater than 5, तो फिर क्या होगा, 6 में प्लस 1 हो जाएगा, ओके, right side वाली digit 0 हो जाएगी, left side वाली 6 रहेगी, और यह 6 हो जाएगा, प्लस 1 करके 7, तो let me write the estimated numbers, 1, 2, 3, हम एक box चोड़ेंगे, 3 box चोड़ेंगे हम, 1, 2, 3, अभी हाँ से लिखेंगे, 8 देखो बन जाएगा 0, 8 will turn to 0, यह 6 हमने round up किया है, तो प्लस वन आएगा इसमें, 7 हो जाएगा, 6 विल रिमेंगे 6, ओके, same, 459, 10th place digit is 5, now compare the digit on 1's place, 9, 9 is greater than 5, तो यहाँ 5 में भी प्लस 1 होगा, तो हम यह पता चल गया, कि यह 5 तो हो जाएगा 6, तो यह 10th place के digit में लिख देती है, यहाँ पे 6, राइट साइड वाला 9, यह बन जाएगा 0, लेफ्ट साइड वाला 4, सेम रहेगा, अब जलजी से आड कर देंगे, 0 प्लस 0 इस 0, 6 प्लस 7 इस 13, 3 carry on 1, 6 and 1 इस 7, 7 प्लस 4, 8, 9, 10, 11, यह 1 आगया, यह भी 1 आगया, अब देखो, 3-3 डिजिट हमने आड करें, लेकिन आंसर 4 डिजिट नमबर हो गया, because when we add, the numbers, the collection becomes more, यह थ हमने पढ़ाता एडिशन में, so our answer is, estimated sum, 1130, okay, D part, 64 प्लस 127, तो एक लाइन छोड़के लिखेंगे, सब बचे, 64 को nearest 10 में राउंड करेंगे, 10 में, इसलिए हम 10 डिजिट को हाइलाइट कर लेंगे, it is 6, now check the number on right side, 4, 4 is less than 5, तो 6 हमारा same रहेगा, 1, 2, 3, 3 डिजिट नमबर हमें आड करना है, और 2 डिजिट भी आड करना है, तो हम उसे हिसाब से लिखेंगे, 6 बन जाएगा हमारा 6 ही, 4 will become 0, 127, दूसरा number 127 है, 10th place mark कर दी हमने यहाँ पे, आप देखिए, nearest 10 में round कर रहे हैं, 10th place mark कर दी, digit on the right side is 7, 7 को compare करें, 10 का अधा कितना होता है, 5, 5 से अब यह तो बढ़ा है, जब यह बढ़ा है, तो इस में प्लस 1 हो जाएगा, ठीक है, 2 में प्लस 1 हो जाएगा, 2 में प्लस 1 हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, 3, यह हम 3 10th place पे लिख रहे हैं, 7 will turn to 0, left side digit will remain same, अब इनका sum find करना है, plus का symbol, 0 प्लस 0, 0, 6 प्लस 3, 9, 1 alone, estimated sum is 190, estimating sum to nearest 10, अगर आप यह समझ गए हैं, तो nearest hundreds भी हम कर सकते हैं, question number 1 कर लिया हमने nearest 10, और question number 2, it is estimating to nearest hundreds, उसे भी आप इसी इनी step से कर सकते हैं, let us see, estimate the sum to nearest hundreds, 100 हम लिखते हैं, 100 की तरह, ठीक है, and what is half of 100, 50, आपको यह दो बाते पता होने चाहिए, 100 में last में 2 0 होते, और 100 का half 50 है, जब हम estimate करेंगे nearest hundreds में, तो उस number की last 2 digits बन जाएंगी 0, यह आपकी hint है, याद रखने के लिए, let us see the example, 2390 प्लस 3555, यह दौनों नंबर्स को, हमें सम करना है, after estimating them, यादि के round off करने के बाद, 2390, we are rounding to nearest hundreds, hundreds में round कर लें, इसलिए 100 डिजिट को find करते, 1, 10, 100, our 100 डिजिट is 3, ठीक है, अब 3 के right side में, जो डिजिट है, दो डिजिट है, 90 मींस 90, 90 को compare करेंगे 50 से, अब आप बताएं, 90, 50 से बड़ा है, या चोटा है, वो तो बड़ा है, जब भी number आपका बड़ा हो, तो आप उसको round up करेंगे, इसका मत्दब है, जो हमने mark डिजिट करी है 3, 3 में हो जाएगा plus 1, जो right side के डिजिट है 90, ये दौनों ही 0 बन जाएंगे, left side वो डिजिट 2 रहेगी, ठीक है, तो when we are rounding to nearest 100, last two digits will become 0, last two digits will be 0, 3, 3 को हम plus 1 करेंगे, हमारी जो mark डिजिट थी, वो round up हो रही है, तो 3 will become 4, left side digit will remain the same, it will remain as 2, so 2390 is rounded to 2400, let us see for the next number, 4 digit का number है, हम nearest 100s round कर रहे हैं, तो 100 place के digit ही आगई, 3rd बाला, इसे हम mark कर लिया, क्यों mark किया है हमने इसको, ताकि हमें पता चले कि हम पो 5 as it is, copy करना है या इसको plus 1 करना है, अब कैसे बता चलेगा, right side के digit देखिए, 55, 55 को compare करेंगे हम 50 से, क्योंकि half of 150 है, अब 55 तो बड़ा है 50 से, so we will add 1 to the mark digit, यो mark हमने इसे लिए तो किया था, तो हमें पता चले, के इसमें plus 1 करना है या नहीं करना है, 55 is greater, so it will come here, plus 1, अब जो last 2 digits है, rounding to nearest 100 है, तो last 2 digits तो 0 ही होंगी, क्योंकि 100 में 2 0 होते हैं, this 5 will add 1, तो 5 plus 1 becomes 6, and 3 will remain the same, ये रहेगा 3, हमने ये numbers को estimate कर लिया है, यानि कि round off कर लिया है, अब करना है इनका sum, sum is answer of addition, चलिए, 0 plus 0, 0, again 0 plus 0, 0, 4 plus 6 is 10, so we will write 0 here, carry on 1, 2 and 1 is 3, 3 plus 3 is 6, our rounded answer, the estimated sum is 6000, okay, our question number 2 is, estimate the sum to the nearest hundreds, we know children half of 100 is 50, चलिए, ए पार्ट लेते हैं, 108 plus 253, पहले हम इसे round off करेंगे, nearest hundreds में, तो hundreds place को mark कर ले हम, 1 is the hundreds place, ठीक है, अब last, उसके right side के digit है 08, 08 का मतलब होता है 8, 8 को compare करेंगे 50 से, 8 is less than 50, तो यह दौनों digit बन जाएंगी 0, last की digit बन जाएंगी 0, 1, because it is less than 50, 8 is less than 50, तो 1 में कोई change नहीं आएगा, 1 will remain as it is, इसको कहते हैं हम round down, 1 will remain as it is, next number is 253, let us mark the hundreds place, 1 stands hundreds, hundreds place digit is 2, इसको mark कर लिया, अब right side की, जो remaining digits हैं, उनको देखते हैं, compare it with 50, यह 50 से जादा है, जब भी यह 50 से जादा होगा, तो हम mark digit में plus 1 करेंगे, ठीक है, तो 2 हो जाएगा 3, last two digits बन जाएंगी 0, क्योंकि 100 में 0 होते हैं न, 2 0 होते हैं last digit, last digit दौनों 0, and 2 will become 3, तो 253 is rounded as 300, हमने round off कर लिया है, अब इसका sum, 0 प्लस 0 is 0, अनदर 0 प्लस 0 is 0, 1 प्लस 3 is 4, 400 is our estimated sum, ठीक है, आंसर लिखेंगे यह, 400, estimated sum, V part, 339 प्लस 420, हम round कर रहें, nearest hundreds में, 1 stands hundreds, hundreds place को highlight कर लिया, mark कर लिया हमने, last two digits are 39, 39 तो less than 50 है, तो क्या होगा, mark digits same रहेगी, कोई change नहीं होगा, last two digits हो जाएंगे 0, तो हमने 39 को तो लिख दिया, 00, और 3 will be as it is, okay, because steps हमने सीखे है, 420, hundreds place is 4, right side के digit हो रही है, once or 10 में, 20, 20, 20, 20 again, it is less than 50, अब 50 से कम है, तो 4 as it is रहेगा, change नहीं होगा, और 20 है, यह जो last two digits, दोनों 0 हो जाएंगी, तो हमाई last two digits हो गई 0, और 4 change नहीं हो रहा है, 4 is as it is, plus करेंगे, 300 plus 400, very simple, it is 700, mental maths, so our estimated sum is 700, next part is, 3788, एक 4 digit नमबर है, plus 582, 3 digit नमबर है, तो यह रहा 4 digit नमबर, 3788, we are rounding to nearest, hundreds, इसलिए, hundreds प्लेस में, dot लगा दिया हमने, next, जो 2 digits हैं, 88, 88 को compare करेंगे, 50 से, क्यों 50 से, क्योंकि, 100 का आदा कितना होता है, half कितना होता है, तो 50 से compare करना है, 88 is bigger than 50, तो क्या हो जाएगा, हमारे target digit, mark digit में, plus 1 हो जाएगा, ठीक है, तो यह बात याद रखती है, आपे हमें, plus 1 करना है, और, last 2 digits हो जाएगे, 3 will remain as it is, तो हमें 4 digit नंबर को लिखना है, यह plus के लिए जगा छोड़ेंगे, 1, 2, 3, 4, 88, last 2 digits हो 0, okay, 7, इसमें plus 1 हो रहा है, इसे लिए बन जाएगा 8, 3 will remain as it is, ठीक है, So, 3,788, rounded to 3,800, इसको कहते है, rounding up, जब हम target digit में plus 1 करते हैं, तो इसे कहते है, rounding up, 582, we are rounding to nearest hundreds, 100th digit is 5, check the number, 82, 82 is bigger than, 50, तो हम क्या करेंगे, 5 में plus 1 हो जाएगा, यानि यह rounding up हो गया, round up हो गया, 82 will become 0, दौनों digit 0 हो जाएगे, जैसे 100 में 2 0 होते, तो rounding to nearest 100 में भी double 0 होंगे, last में, 5 में हो रहा है, plus 1, यह round up हो रहा है, 5 will become 6, let us add then, 0 plus 0, 0, 0 plus 0, again 0, 8 plus 6 is 14, and one number goes carry, 3 plus 1 is 4, our estimated sum is 4,400, I hope children, you will be able to do everything, in your fair copy, आप बहुत नीटली लिखेंगे, और पैंसल से लिखेंगे, thank you children, आप बहुत नीटली लिखेंगे,